हालो एवर्वान वल्कम बैक टो माई चैनल स्नीहा स्टाइनी वर्ड होप आप सब ठीक होंगे आज मैं आप लोगे साथ शेयर करूंगी माई स्टाइल बिर्यानी का रेसिपी तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले मैं चिकन को मैरिनेट कर लूँगी उसके लिए मै यहाँ पे हाफ केजी जितना दही ले रही हूं 3 चमच जिंजर और गारली का पेस्ट आड़ गर्ण कर रही हूं 3 चंच जीरा धनी और काली मिर्च का पावडर 4-5 चमच एतना लाल मिर्श का पाउडर या फिर अपने टेस्ट की साफ से अड कर सकते हैं आप लोग उसके बाद नमग आड करूँगे अपने टेस्ट की साफ से और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी अब इसमें आट करूँगी एक चम्मज केवरा वाटर, एक चम्मज गुलाब जुल और एक चम्मज गरम मसाला पाउडर और चार से पाच चम्मज जितना बिरियानी मसाला पाउडर और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब इसमें आड़ करूंगी 2 kg जितना चिकन का पीसेज को तो मैंने ज़्यादा बरा साइज नहीं किया है मिडियम साइज का चिकन लिया है और चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ इससे चिकन अंदर तक जूसी होता है अब इसमें 2-3 चमर जितना लिमन का जूस आड़ करेंगे और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर एक घंटा के लिए छोड़ देंगे या फिर ओवरनाइट भी डख सकते हैं अब मैं बिरस्ता फ्राइ कर लूँगे उसके लिए मैं एक करहाई में याफ लिटर जितना तेल एड़ कर रही हूँ तेल को मैंने अच्छे से हीट कर लिया अब इसमें प्याज एड़ कर दूँगी मैं यहाँ पे एक केजी जितना प्याज को स्लाइसली कट करकर एड़ कर रही हूँ बिरस्ता में बहुत अच्छा सा कलर आया है अब इसको निकाल लेंगे प्लेट में नहीं तो फिर यह जल जाएगा सेम ओयल मैं आलू को फ्राइ कर लूँगी आलू को मैंने बॉयल कर लिया था अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी आड़ करके लाइट गोल्डन फ्राइ कर लूँगी अब बिर्यानी का चावल को कर लूँगी उसके लिए मैं पानी को बॉयल कर लूँगी जयादा कुएंटिटी में पानी लेना है तभी चावल अच्छे से खिले बनेंगे और उसमें मैं थोरा सखरा मसाला और रिफाइंड ओयल आड़ की हूँ पानी को मैंने अच्छे से बॉयल कर लिया अब इसमें मैं दो किलो जितना बासमती चावल आड़ कर रही हूँ और चावल को मैंने एक घंटा के लिए सोक करके रखा था चावल 70% जितना कुक हो गया तो इसमें नमक आड़ कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको स्टेन कर लेंगे जल्दी से अब मैं चिकन कुक करूँगी तो सेम ओयल में मैं चिकन के पीसे को एड़ कर दूँगी और हाई फ्लेम में चिकन को अच्छे से फ्राई कर लूँगी चार से पाच मिनट के लिए और जब चिकन अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो तब इसमें मैं जो बचा हुआ मसाला है चिकन का उसको एड़ कर दूँगी चिकन को मैंने 15 मिनट जैसा कुक कर लिया और देखिए अच्छा का सा मोईस्चर है इसमें अब इसमें मैं आड़ कर दूँगी बिरस्ता तो मैंने जितना भी फ्राई किया था बिरस्ता उसका 1 फोर्ट रखे बाकी सारा को मैं चिकन में आड़ कर दूँगी और फिर इसको अच्छे से कर लूँगी मिक्स और इसको और 10-15 मिनट के लिए कुक कर लूँगी तो देखिए चिकन में कितना अच्छा कलर आया है और तेल अच्छे से से परेट हो गया है और gravy भी dry हो गया है देखिए ऐसा ही gravy चाहिए एकदम dry सा, ज्यादा dry भी नहीं करना है एकदम थोड़ा सा gravy रखेंगे तो मैं flame को off कर दूँगे, हमारा chicken done हो गया है अब मैं एक बाउल में 2-3 चम्मच जितना दूदली हूँ उसमें मैं 3 चम्मच जितना गुलाब जल आड़ कर रही हूँ और 3 चम्मच गेवरा वटर और 4-5 ड्रॉप्स मीधा अत्तर आड़ कर रही हूँ और इसमें मैं थोड़ा सा एक पिंच के बराबर यलो फूट कलर आड़ कर रही हूँ अब चावल को अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी इसमें आड़ करूँगी थोड़ा सा नमक एक चम्मच जितना बिरियानी मसाला पाउडर और थोड़ा सा बिरस्ता और इसमें आड़ कर रही हूँ चिकन का जो ग्रेवी बचावा था उसको इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है जूसी सा बनता है और चावल खिला भी रहता है और फिर से इसमें मैं चावल का लेएर बना लूँगी और चावल को अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी और फिर से सेम प्रोसेस रिपीट करूँगी थोड़ा सा नमक आड़ करूंगी, एक चम्मत जितना बिरियानी मसाला पाउडर आड़ करूंगी, थोड़ा सा बेरस्ता आड़ करूंगी, और इस लेयर में मैं आड़ करूंगी, फ्राइट पोटाटोस, पोटाटोस को भी अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी, और इसमें मै चिकेन का जो ग्रेवी है उसको आड़ कर दूँगे और थोरा सा ओयल बे आड़ कर दूँगी और फिर से इस में आड़ कर दूँगी चावल का लेयर फिर सेम प्रोसेस रिपीट करूँगी वही नमक बिरियानी मसाला पाउडर और इस लेयर में मैं चिकेन की पीसेस को एड़ कर दूँगे और इसको भी अच्छे से स्प्रेट कर लूँगी फिर से मैं चावल का लेयर लगा लूँगी और ये फाइनल लेयर है इसको भी मैं अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी इसमें भी फिर से वही थोरा सा नमक एक चमर जितना बिरियानी मसाला पाउडर थोरा सा बेरस्ता और थोरा सा मैंने रेट फूट कलर को मिक्स किया था उसको आड़ करूँगी और जो मैंने मिक्स्टर बनाया था उसको आड़ कर दूँगी और जो चिकेन का तेल बचावा था उसको भी थोरा सा आड़ कर दूँगी अब इसको चड़ा दूँगी दम पे दम पे इसको रखूँगी हाफ एन आवर के लिए एकदम लोग फ्लेम में और देखिए बिर्यानी रेडी हो गया है इसको भी सर्फ नहीं करेंगे हाफ एन आवर बाद सर्फ करेंगे इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अब इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ सो देखिए बिर्यानी कितना अच्छा और खुला सा बना है तो आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रू से ट्राइ करिएगा और कमेंट में ज़रू बताइएगा आप लोग को मेरा वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजगा मेरे चैनल को